जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी को kp study point YouTube channel पर। तो आप सभी को बता दें, indian Airforce यानी कि भारतीय वायुसेना के तरफ से आप सभी के लिए ग्रुप सी पोस्ट पर यानी कि ग्रुप सी पोस्ट पर जो है 1832 जिसमें टोटल पोस्ट है भर्ती जारी कर दिया गया है और इसका जो है ऑफलाइन फॉर्म आपका अप्लाई होने वाला है, यानी कि ऑफलाइन जो है आपको ये फॉर्म अप्लाई करना है। तो अगर आप सभी भी इस भर्ती में जाना चाहते हैं या airforce group C post पर जाना चाहते हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए, क्योंकि इस वीडियो में आपको इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया बताएंगे और इसका फॉर्म कैसे अप्लाई करना है, कंप्लीट जानकारी आज की इस वीडियो में आपको मिलने वाला है। और अभी तक आपने चैनल को SUBSCRIBE नहीं किए हैं तो चैनल को SUBSCRIBE करके बेल आइकन को दबा दीजिए। सबसे पहले आप सभी को इस भर्ती के बारे में बता देते हैं। तो यहाँ पे देखिए, इसमें टोटल नंबर ऑफ पोस्ट 1832 रहेगा। ग्रुप सी पर ये जो है पोस्ट रहने वाला है, यानी कि ग्रुप सी के लिए ये वैकेंसी जारी किया गया है, जिसमें आपका computer operator, steno, LDC, Hindi typist, store keeper, cook, painter, carpenter, housekeeping staff, laundry man, इसके अलावा mess staff, MTS, tailor, fireman, tradesman, tradesman mate, यानी कि काफ़ी सारे पोस्ट है, काफ़ी सारे कैटेगरी में बांटा गया है, जिसमें आपका 1832 जो है टोटल पोस्ट रहने वाला है। अप्लाई मोड की बात करें तो ऑफलाइन है। हु कैन अप्लाई, तो all India candidate male and female दोनों इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। पे स्केल की बात करें तो 18,000 से आपका ट्रेनिंग पीरियड में शुरू होगा, उसके बाद आपका धीरे धीरे पे स्केल बढ़ेगा। अप्लीकेशन फ़ी की बात करें तो फ्री रहेगा, क्योंकि आप सभी को पता है कि ये ऑफलाइन फॉर्म है तो ऑफलाइन में जो है एप्लीकेशन फ़ी नहीं लगता है। इसके बाद एज लिमिट की बात करें तो एज लिमिट आप सभी यहाँ पे देखेंगे 18 से 30 वर्ष है, यानी कि मिनिमम 18 मैक्सिमम 30। 1 अप्रैल 2021 के अनुसार आपका एज काउंट किया जाएगा। और एस सी एस टी को 5 वर्ष का छूट, ओबीसी को 3 वर्ष का छूट इसमें मिलने वाला है। इसके बाद बात करें अगर इस भर्ती की हाइट की तो 160 सेंटीमीटर मेल के लिए और नॉर्थ इंडिया जोन कैंडिडेट के लिए 155 सेंटीमीटर हाइट होना चाहिए। और फीमेल की बात करें तो जो फीमेल कैंडिडेट है यानी कि जो गर्ल्स है उनके लिए आपको बता दें 155 सेंटीमीटर रहेगा और जो नॉर्थ इंडिया जोन से है उनके लिए 150 सेंटीमीटर रहने वाला है, यानी कि जो नॉर्थ ईस्ट के स्टेट से जो बिलोंग करते हैं स्टूडेंट उनको छूट दिया जाता है। इसके बाद यहाँ पे जो इम्पोर्टेंट जानकारी है वह है आपका डॉक्यूमेंट, यानी कौन-कौन से डॉक्यूमेंट लगेगा। तो photo and signature, educational certificate में 10th का सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए। अगर 12th पर आप अप्लाई कर रहे हैं तो 12th का भी होना आवश्यक है। डोमिसाइल सर्टिफिकेट, कास्ट सर्टिफिकेट, उसके बाद आधार कार्ड आपके पास होना आवश्यक है।
यहाँ पे आपको बता दें कि ये जो वैकेंसी है इसकी इम्पोर्टेंट डेट की, तो देखिए यहाँ पे आपका एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट हो चुका है और 3 मई 2021 तक इसका लास्ट डेट रहने वाला है। लास्ट डेट देख सकते हैं 3 मई 2021 है और ये जो है फॉर्म आज से लगभग एक सप्ताह बचा हुआ है इस फॉर्म को अप्लाई करने के लिए। तो आप सभी जल्द से जल्द इस फॉर्म को अप्लाई कर दीजिए। इसका ऑफिशियली नोटिफिकेशन और इसका फॉर्म भी आपको दिखाएंगे वीडियो में आगे। तो ये इसका जो है लास्ट डेट आपका रहेगा। एडमिट कार्ड और एग्जाम डेट जो है अभी अवेलेबल सून है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी को अनअकैडमी के बारे में बता दें। अनअकैडमी इंडिया का लार्जेस्ट लर्निंग प्लेटफॉर्म है और अनअकैडमी की तरफ से आप सभी के लिए NDA के लिए लक्ष्य कंप्लीट बैच कोर्स जारी कर दिया गया है और ये बैच आपका 21 अप्रैल से शुरू हो चुका है, 21 अप्रैल 2021 से। इसके अलावा जो बैच है लक्ष्य बेलगाम बैच है जो कि airforce group X and Y के लिए है कंप्लीट बैच कोर्स, और ये बैच जो है आपका 15 अप्रैल से शुरू हो चुका है जिसमें भारत के टॉप एजुकेटर आपको देखने को मिल जाएंगे। अगर आप सभी इस बैच का सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं यानी कि परचेज करना चाहते हैं तो आप एक मंथ से लेकर 24 मंथ तक का प्लान चूज कर सकते हैं। 12 मंथ का अगर आप लेंगे तो 8000 पड़ेगा। लेकिन अगर आप kpstudy10, आपको बता दें kpstudy10 अगर आप कूपन कोड यूज करेंगे तो आपको जो है ये मात्र बहत्तर सौ रुपया में मिल जाएगा। तो इसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, आप सभी जाकर ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर आप सभी देख सकते हैं ये रहा इसका एप्लीकेशन फॉर्म। यहाँ पे एप्लीकेशन फॉर द पोस्ट यानी कौन सा पोस्ट पर आप अप्लाई करना चाहते हैं और कौन से यूनिट में, ये आपको डालना है। और इसके अलावा नेम आपका, father's name, date of birth, age, इसके अलावा एज यानी कि आपका कितना हो चुका है अभी तक, ये आपको डालना है लास्ट डेट के अकॉर्डिंग। और एड्रेस आपको डालना है, कॉरेस्पॉन्डेंस एंड परमानेंट एड्रेस। इसके बाद आपका कास्ट है, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन। तो इसके बारे में मैंने पहले एक वीडियो बना चुका हूं, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको दे देंगे कि कैसे इस फॉर्म को अप्लाई करना है और कहां पर भेजना है, क्योंकि ऑलरेडी इसके ऊपर मैं एक वीडियो पहले बना चुका हूं। हालांकि इसका लास्ट डेट जो है आप सभी को मैं बता दूं 3 मई 2021 है, इसलिए मैं ये वीडियो बनाया ताकि आप सभी फॉर्म अप्लाई कर दे, जो जो स्टूडेंट को ये इस वैकेंसी के बारे में अगर पता नहीं है तो। और ये टेंथ पास और ट्वेल्थ पास है तो आप सभी फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। टेंथ पास वाले के लिए भी भर्ती है और ट्वेल्थ पास वाले के लिए भी इसमें भर्ती होने वाला है। यहाँ पे ये इसका ऑफिशियली नोटिफिकेशन है जो अभी आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं ये इसका ऑफिशियली नोटिफिकेशन है जिसमें कंप्लीट जानकारी दिया गया है। जैसे देख लीजिए फायरमैन के लिए मैट्रिकुलेशन मांगा गया है यानी कि टेंथ पास है। इसके अलावा आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं टेलर के लिए भी टेंथ पास मांगा गया है, तो टेंथ पास वाले के लिए भी काफ़ी सारे इसमें पोस्ट आपका दिया गया है। एलडीसी के लिए अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो ट्वेल्थ पास इसमें मांगा गया है। तो ये इसका ऑफिशियली नोटिफिकेशन है।
और ये यहाँ पर आप सभी देख सकते हैं कंप्लीट जानकारी है। तो इसे फॉर्म को कैसे अप्लाई करना है उसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाकर आप सभी इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।